यशायाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय इकसठ। यशायाह अध्याय इकसठ। प्रभु यहोवा का आत्मा मुझ पर है, क्योंकि यहोवा ने सुसमाचार सुनाने के लिए मेरा अभिषेक किया और मुझे इसलिए भेजा है कि खेदित मन के लोगों को शांति दूँ और बंधुओं के लिए स्वतंत्रता का और कैदियों के लिए छुटकारे का प्रचार करूँ और यहोवा के प्रसन्न रहने के वर्ष का और हमारे परमेश्वर के पलटा लेने के दिन का प्रचार करूँ और सब विलाप करने वालों को शांति दूँ और सियोन के विलाप करने वालों के सिर पर की राख दूर करके सुंदर पगड़ी बाँध दूँ और उनका विलाप दूर करके हर्ष का तेल लगाओ और उनकी उदासी हटाकर यश का ओढ़ना ओढ़ाओ, जिससे वे धर्म के बांझ वृक्ष और यहोवा के लिए लगाए हुए कहलाए, ताकि उसकी महिमा प्रकट हो। तब वे बहुत काल के उजड़े हुए स्थानों को फिर बसाएँगे और पूर्व काल से पड़े हुए खंडहरों में फिर घर बनाएँगे और उजड़े हुए नगरों को जो पीढ़ी से पीढ़ी में उजड़े हुए हो फिर नए सिरे से बसाएँगे और परदेशी तो आ खड़े होंगे और तुम्हारी भेड़ बकरियों को चराएँगे और विदेशी लोग तुम्हारे चरवाहे और दाख की बारी के माली होंगे, पर तुम यहोवा के याजक कहलाओगे। वह तुमको हमारे परमेश्वर के सेवक कहेंगे और तुम अन्य जातियों की धन संपत्ति को खाओगे और उसके विभव की वस्तुएँ पाकर बढ़ाई करोगे। तुम्हारी नाम धराई की संति दूना भाग मिलेगा और अनादर की संति वे अपने भाग के कारण जय जयकार करेंगे और वे अपने देश में दूने भाग के अधिकारी होंगे और सदा आनंदित रहेंगे, क्योंकि मैं यहोवा न्याय के प्रति प्रीति रखता हूँ और अन्याय और डकैती से घृणा करता हूँ। इसलिए मैं उनको उनका प्रतिफल सच्चाई से दूँगा और उनके साथ सदा की वाचा बांधूँगा। और उनका वंश अन्य जातियों में और उनकी संतान देश देश के लोगों के बीच प्रसिद्ध होगी। जितने उनको देखेंगे, पहचान लेंगे कि यह वंश है जिसको परमेश्वर ने आशीष दी है। मैं यहोवा के कारण अति आनंदित होऊँगा। मेरा प्राण परमेश्वर के कारण मगन रहेगा, क्योंकि उसने मुझे उद्धार के वस्त्र ऐसे पहनाए और धर्म की चद्दर ऐसे ओढ़ा दी है, जैसे दुल्हा फूलों की माला से अपने आप को सजाता है और दुल्हन अपने गहनों से अपना श्रृंगार करती है, क्योंकि जैसे भूमि अपनी उपज को उपजाती और बारी में जो कुछ बोया जाता है उसको वह उपजाती है, वैसे ही प्रभु यहोवा सब जातियों के सामने धर्म और यश को प्रकट करेगा। धर्म।